आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है in which one of the following the genus name its two characters and its phylum are not correctly matched whereas the remaining three are correct. तो यहाँ पे अगर हम देखें इस क्वेश्चन का ये मतलब है कि इतने गिवन फॉलोइंग्स में अंदर यहाँ पे genus name दिए हुए हैं, उनके दो कैरेक्टर्स दिए हुए हैं और उनका phylum रिप्रेजेंट कर रहा है। We have to find the correct match. तो जैसे कि हम बात कर सकते हैं इस क्वेश्चन के अंदर तीन मैच करेक्ट है और वन एक नॉन करेक्ट मैच होगा। तो जैसे कि यहाँ पे अगर हम डिफरेंट जीनस की बात करें तो पहला यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रखा है पाइला। तो देखो जैसे कि हमने बात करी थी पाइला के डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की, इनफैक्ट हम बोल सकते हैं यहाँ पे जो बॉडी लैंग्वेज की ये बात कर रहा है ये कंसिस्ट करते हैं एक फ्रेश वाटर रीजन्स के अंदर, क्योंकि यही इनका हैबिटेट होता है। अब जैसे कि ये फ्रेश वाटर में कंसिस्ट करते हैं, इनके अंदर एक स्पेशलाइज फीचर होता है, वो है ओपरकुलम का, जो प्रेजेंट होता है इनके टिप रीजन्स पे। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं यही ओपरकुलम कंसिस्ट करता है एप्पल स्नेल्स और उनके डिफरेंट अदर फैक्टर्स पे। इस तरीके से हमें पता है जो पाइला रिप्रेजेंट करता है फ्रॉम द phylum मोलस्का से। इस तरीके से अगर हम बोलें, यहाँ पे ये बोल रहा है कि सेगमेंटेड बॉडी, तो हमें पता है जो पाइला रीजन की बॉडी होती है वो सेगमेंटेड फॉर्म में नहीं होती है। इनफैक्ट अगर हम बात करें इनके माउथ की, तो ये बोल रहा है माउथ विथ रेडुला, तो हम बोल सकते हैं रेडुला माउथ तो होता है जो हेल्प करता है उसकी एक्टिविटीज़ में, और ये एक्टिविटीज़ होती है उनकी मूविंग और हम बोल सकते हैं सकिंग एक्टिविटीज़ की तरीके से। तो अगर हम बोलेंगे पहले वाले ऑप्शन में यहाँ पे ए वाला जो है एक नॉट करेक्टली मैच बताया गया है। इसी तरीके से अगर हम बात करें सेकंड वाले की, तो ये बोल रहा है जीनस एस्टेरियस के बारे में। तो देखो जैसे कि हमने पहले एस्टेरियस रीजन के बारे में कंसिस्ट करा था, ये रिप्रेजेंट करते हैं फ्रॉम द क्लास इकाइनोडर्मेटा से। अब अगर हम इकाइनोडर्मेटा की यहाँ पे बात करें तो हमें पता है जो उनकी बॉडी होती है वो एक स्पिनी स्किन रीजन से कंसिस्ट होती है। स्पाइनी स्किन रीजन की अगर यहाँ बात करें तो हम बोल सकते हैं एक small small finger like bristles present होते हैं। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं इनके अंदर एक स्पेशलाइज फीचर्स प्रेजेंट होता है, वो है वाटर वेस्कुलर सिस्टम। अब अगर हम वाटर वेस्कुलर सिस्टम की बात करें तो जैसे कि हमने हमारी पहली वीडियोस के अंदर देखा था, ये कंसिस्ट करता है डिफरेंट रोल, और इनफैक्ट ये डिफरेंट रोल परफॉर्म करते हैं इनके ये सिस्टम जो एक एक्टिविटी कंसिस्ट कराते हैं। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं लॉन्ग फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं जो एक लीनियर चेन में आगे सिस्टम कंसिस्ट करेंगे। तो हम बोलेंगे ये ऑप्शन यहाँ पे सही एप्लीकेबल और करेक्टली मैच्ड होगा। ऐसे अगर हम बात करें साइकोन की, जो पार्ट कर रहा है कंसिस्ट सी, तो देखो जैसे कि अगर हम बात करें साइकोन रीजन की तो यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं पॉरीफेरा। अब जैसे कि हमें पता है phylum पॉरीफेरा के अंदर मोस्ट प्रोबेबली और हम बोल सकते हैं पेरेंटल एग्जाम्पल कंसिस्ट करता है स्पॉन्जीज का। अब जैसे कि हम जानते हैं स्पॉन्जीज के अंदर पोर बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट होते हैं जो हेल्प करते हैं इसकी एक्टिविटीज़ पे। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं यही पोर बियरिंग रीजन जो होते हैं उसको अलाइव कंडीशन में कंसिस्ट करते हैं। इसके साथ साथ इनका स्पेशलाइज फीचर की अगर हम बात करें तो ये प्रेजेंट होता है इनका कैनाल सिस्टम। अब इस कैनाल सिस्टम की अगर हम यहाँ बात करें तो यहाँ पे मेंटेन होता है उसका वाटर का। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं वाटर अपटेक यहीं से मेंटेन होता है। इस तरीके से हम बोलेंगे सी वाला जो ऑप्शन है वो भी करेक्ट होगा। ऐसे अगर हम बात करें लास्ट वाले ऑप्शन की जो वो है पेरीप्लानेटा, तो देखो जैसे कि हमें पता है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना कंसिस्ट करता है कॉकरोच के रीजन को। अब अगर हम बात करें कॉकरोच के रीजन की तो हमें पता है ये कंसिस्ट करता है फ्रॉम द phylum आर्थ्रोपोडा। अब जैसे कि हमने बात करी थी आर्थ्रोपोडा के रीजन की और उसके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की, तो हम बोलेंगे ये कंसिस्ट करते हैं डिफरेंट जॉइंटेड अपेंडेजेस। इसी तरीके से हम बोलेंगे इनकी जो स्किन रीजन होती है वो कंटिन्यूस काइटिनस रीजन से बनी हुई होती है। और हमने यहाँ पे बात करी थी इनके डिफरेंट बॉडी स्ट्रक्चर की, और ये बॉडी स्ट्रक्चर डिवाइड हो रखे हैं थ्री पार्ट्स के अंदर। जैसे अगर हम पहले वाले रीजन की बात करें तो वो कंसिस्ट करता है हेड, मिडिल रीजन कंसिस्ट करता है इसका थॉरेक्स। ऐसे अगर हम लास्ट वाले रीजन की यहाँ पे बात करें तो ये रिप्रेजेंट करता है एब्डोमेन रीजन को, जिसके अंदर various different body part situated होते हैं। तो इस तरीके से हमने देखो पहले भी बोल रखा है ऑप्शन ए जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।